प्रिचार अभ्यान को धार देने के लिए रक्षा मंत्री राशनात सिंग गौचल पहुचे जहां उन्होंने भाजपा प्रत्याश्वी अनिल बलूनी के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया इस दोरान उन्होंने कहा कि उत्राखंड अत्यात्मिक भूमी है और देश की सिमाव को सुरक्षित करने का काम उत्राखंड करता है इस देव भूमी के लोग जान हतेली पर रख कर देश की रक्षा करते हैं रक्षा मंत्री ने कहा कि उत्राखंड के लोग भी सेवा की प्रती स समर्पित होते हैं और पियम मोदी भी देश और देश्वासियों की सेवा के लिए समर्पित हैं रक्षा मंत्री ने कहा कि एक बार बहुत इमानदावी से राजीव गाधी ने इस बात को स्विकार किया था उन्होंने सौ पैसे बेज़े लेकिन लोगों तक केवल 14 पैसे ही पह पहली बैठक में पियम मोदी ने कहा कि प्रत्य भारतिय नागरिक के लिए एक जन्धन खाता खूला जाना चाहिए यहरी मैं कहूं कि उत्त्राखंड की धर्दी या अध्यात्मिक भूमी है अध्यात्मिक धर्दी है तो यह कहना भी अच्छियोक्ति पूल नहीं होगा यहां तक कि भारत की सिवाओं को सुरक्षित करने में अहम योगदान देने का काम यह कोई राज्य करता है तो वो उत्तरा खंडर राज्य करता है अपनी जिन्दगी यहां थेली पर लेकर भारत की सिवाओं की रक्षा करना यह कोई आसान खेल नहीं है या काम छोटे मन के लोग नहीं कर सकते या काम बड़े मन के ही लोग कर सकते और मैं यह मानता हूँ छोटे मन का व्यक्ति कभी आध्यात्मिक भी नहीं हो सकता है यो बड़े मन का होता है वही आध्यात्मिक भी हो सकता है इसी लिए मैं समझता हूँ कि इस आध्यात्मिक धर्ती से बड़ी संख्यावे लोग सेना में भरती होते हैं सेना के प्रती है हमारे प्रधानमंत्री के मन में कितना बड़ा सम्मान है यह उत्तराखन के लोगों को कम सकम बतलाने की कोई आवश्यक्ता नहीं है हिंदोस्तान का हर सेनिग हिंदोस्तान का हर मागरीक तच्चाहिक को जानता है मैं लम्मे समय से राई नएक Lewis प congestion मैं यह उत्तरवरेश का मुख्यमंत्री था 2013 में जब हमारे मोी जी प्रावर्दानमंत्री की उमिर्छवार के रूप में घूशित हुबे तुस्तु आफे पालिटी का रास्ती अध्यक्रण हर्याना की सारवनेक सभा को अत्तंपोरित डबने जा रए थे उन्हाने कहां कि अध्यक जी आए गए मैं किसी प्रधान मंत्री की आलोचना नहीं करता हूँ चाहे वह कांगर्स का हो चाहे किसी राजनिटिक पालिटी का हूँ क्योंकि मैं मानता हूँ कि प्रधान मंत्री ये व्यक्ती नहीं होता है ये संस्था होता है एक बार राजियू गांदीजी ने बड़ी इमानदारी के साथ ये स्विकार किया कि मैं क्या करूँ मैं दिल्ली से सौ पैसा भेजता हूँ खजाने से लेकिन लोगों के पास पहुच्टे पहुच्टे बाब मुस्किल 14 पैसा पहुच पाता है श्यासी पैता है ये व्रष्टाचार की भेट चड़ जाता है किसी ने इस चुनोथी को स्विकार नहीं किया हम लोगों की सरकार मनी जो पहली मिटिंग हुई थी मेरे बहनवाई हो भारत के ग्रिह मंत्री के नाते प्रधान मंत्री जी के साथ स्वंभी में मौदूद था अजिकारियों की वैठक ले रहे थी वो कह रहे थे कि सभी के जनधन खाते खोले जाने चाहिए जितने भी भारत के नागरिक हैं सब के जनधन खाते खोले जाने चाहिए मैं इमानदारी से च्विकार करता हूँ कि मेरी भी समझ में नहीं आया कि प्रधान मंत्री जी तारे देशवासियों के खाते क्यों खुलवा रहे है जीरो बैलेंस एकाउंट खोल दिया जाज है